तो यहर आज मैं आपको top 5 laptop बताऊंगा जो कि gaming के लिए perfect deal हो सकती है आप gaming कर सकोगे 40,000 के budget में start करते हैं number 5 की बात कर लेते हैं No.5 की बात करते हैं लेकिन No.5 की बात करने से पहले को कहाता हो वहीदि प्राब्लम करना मैं एकर कोई प्राब्लम नहीं आने वाले बैसे बनाम कर सकते हैं तो start करते हैं, number 5 की बात करते हैं, number 5 पर यार मैंने रखा HP 14 को, अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले इस के price range की बात करते हैं, आपको 41,000 के butter में HP 14 में इस specification के साथ देखने को मिलता है, आपको i3 देखने को मिलेगा, 10th generation के साथ या 11th generation के साथ, अगर आप 11th generation के पास अगर आप extra pay कर सकते हो, तो आप 11th generation के और चले जाना, ठीक है, आगे बात करते हैं, इसमें आपको SSD देखने को मिलेगी, अगर मैं SSD की बात करूँ, इसमें जारे जो data है, वो जल्दी ट्रांसफर हो जाता है, इस comparison के साथ है, HDD के साथ, ठीक है, 8GB RAM देखने को मिलेगी, जि इसको number 5 पर रखने का, तो भी अगर आपको HP का ही laptop चाहिए, अगर आपने video editing करने है, जा अगर आपने normal setting पर gaming करने है, आप इस laptop पर कर सकते हो, बस मैं आपको यह चीज़ कहना चाहता हूँ, कि अपने 16GB RAM के और minimum जाना ही जाना है, अगर आपने video editing करने है, जा अगर आपने generation के साथ, जो की सच में तगड़े पुरसाइस रहे हैं, कोई भी problem issue नहीं आने वाला, आगे बात करते है, number 4 की, number 4 की बात करूँ, number 4 पर यार मैंने रखी है, am my notebook for doing को, अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले, यह laptop भी आपको 41,000 के बटर में देखने को मिल जाता है, laptop का design, build quality बहुत जारा सही है, प्लस भी अगर आपको as a student भी चाहिए, as a office पर के लिए भी चाहिए, अगर आपने video acting भी करनी है, अगर आपने gaming भी करनी है, आप सभी के लिए best deal हो सकता है, इसके सबसे पहले graphic card की बात करते हैं, आपको Intel UHD graphic भी देखने को मिल जाते हैं, ठीक है, SSD देखने को मिल जाते हैं, अभी मैं आपको इसका minus point भी बता देता हूँ, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा, इसके minus point की बात करूँ, आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं, लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता, जो कि सच में एक minus point आ जाता है, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा है, तो आप इस चीज को ध्यान में रखना, कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं, लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता, वैसे इसकी display quality बहुत जादा सही है, build quality, उसके साथ भी इसका trackpad, touchpad भी बहुत जादा सही है, long battery lap मिलती है, सबसे पहली, सबसे पहली बात आती है, कि आपको 10 hours का battery backup मिल जाता में जितने भी आपको laptop बता रहो ना, कि किसी laptop में भी आपको 10 hours का battery backup नहीं मिलता, जो कि सची में एक plus point आ जाता है, MI notebook 14 का, अभी आगे बात करते हैं, number 3 की, number 3 की बात करूँ है, number 3 पर मैंने रखा Lenovo IdeaPad Slim 3i को, अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले इसका budget बहुत जादा सह यह आपको मिल रहा है, so that's why मैंने इसको number 3 पर रखा, because अगर आपका budget 40,000 से भी कम है, अगर आप extra पे नहीं कर सकते, आपके लिए best deal हो सकता है, Lenovo IdeaPad Slim 3i Plus, अगर मैं इसके budget range की बात करूँ, 37,000 के budget में मिल जाता है, plus आपको इसके साथ Lenovo laptop bag भी देखने को मिल जाता है, HDFC Card पर, या SBI Card पर इस laptop में आपको 5000 less देखने को मिल जागा, तो इस laptop का price हो जबगा, तीससदार के budget में, आपको बहुत अगरे specification देखनी को मिलेंगे, आपको i3 देखनी को मिलेगा, 10th generation के साथ में मिल जागा, 11th generation के साथ भी देखनी को मिल जागा, भी अगर आप 11th generation के time video use कर सकते हो इस laptop को as a student हो as a office work के लिए चाहिए अगर आपने को heavy software यूज़ करना अगर आप वीडियो एक्टिंग वगरा भी करना चाहते हो उसके बाद भी अगर आप normal setting पे gaming भी करना चाहते हो आप इस laptop पे कर सकते हो प्लस आपको 8GB RAM देखने को मिल जागी 12GB तक अप upgrade कर सकते हो प्लस आपको SSD देखने को मिल जाथ है लाइट वेट है प्लस आपको MS Office भी देखने को मिल जाता है 2019 वर्जन यह लैक्टॉप के main specification तो मैंने आपको बुता दी अभी मैं आपको तो फिर से repeat कर देना चाता हूँ कि आपको 8GB RAM मिल जाते है लेकिन आपने upgrade करने ही करने है 12GB तक आपने रखने ही रखने है ठीक है अगर आपने gaming करने है अगर आपने वीडियो एट्टिंग करने है अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना ओफिस बर के लिए चाहिए अगर आप as a student काम करना जाते हो MS Office पे काम करना जाते हो जा कोई loaded file पे काम करना जाते हो फिर तो आपके लिए 8GB बहुत है अगर आपको वीडियो एट्टिंग करने है जा gaming करने ह 12GB RAM minimum रख लेना विकाज इसमें भी आपको integrated जो है graphic card देखने को मिलता है तो आगे बात करते है number two number two की बात करूं number two पे जार मैंने रखिया asus vivobook ultra 15 को अगर इस laptop की बात करूं अगर आपको 41,000 के बदर में एक slim and stylish design भी चाहिए अगर आपको gaming भी करने है अगर आपको video editing भी च बिल्कुल भी नहीं यह look कर देता कि यह 40,000 के बिदर में आपको देखने को मिलगा ठीक है आपको 2020 model देखने को मिलगा आपको i3 11th generation के साथ मिलता है 8GB RAM मिल जादा है 16GB तक आप upgrade कर सकते हो plus आपको fingerprint भी देखने को मिल जादा है plus आपको SISD देखने को मिलगी मैंने आपको बता दिया slim and stylish design है तीन colors में देखने को मिलता है एंड इसके battery backup की बात करो आपको 4-5 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है उसके बाद इसका weight यार 1 kg 800 gram सिर्फ इसका weight देखने को मिलेगा तो बही मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको सूस laptop के भी बता दिया सच में laptop का जो design है जब क को upgrade कर सकते हैं अगर आपको experience अच्छा चाहिए तो आपने 16GB RAM minimum रखनी है आप आगे बात करते हैं number one की number one की बात करो number one पर यार मैंने रखा इस तर इस पार 5 को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले यार अगर इसके budget range की बात करो अगर आप extra pay कर सकते हो आप इस laptop के और चले ज आपको i5 10th generation के साथ मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते हैं जो कि आप upgrade कर सकते हो 16GB तक प्लस आपको SIT देखने को मिलेगी graphic card की बात करो आपको 2GB graphic card देखने को मिल जाता है तो इस पे तो आप normally gaming भी कर सकते हो and normally आप video acting भी कर सकते हो अगर आपने 4K भी try करना आप कर सकते हो बस आप आपको graphic card भी 2GB मिल जाता तो भी आपने जैसे भी यूज़ करना है आप कर सकते हो तो अभी मैंने आपको सभी laptop के specification बता दिये मैं आपको फिर से repeat कर देता हूं अगर आपका budget increase हो जाता अगर आप 45,000 या 46,000 पे कर सकते हो आपके लिए Acer Spire 5 या MI Notebook 14 best deal हो सकते हैं इन दोनो आपको specification तगड़े मिल जाता हैं अगर मैं बात करूं अगर आपका budget 30 फाल्स हो रहने हैं तो इस budget range में भई आप जा सकते हो लिए लिए आपके लिए ही benefit होने बाला है तो यार अभी मैंने आपको वीडियो आइटिंग के लिए भी laptop बता दिया, gaming के लिए भी बिता दिया अ अगर आप animation करते हो, cartoon draw करते हो, कुछ भी करते हो, programming करते हो जा अगर आप coding करते हो आप सभी के लिए जो मैंने laptop बता है वो बैस deal हो सकते हैं अब यह आगे मिलते हैं कोई नया topic बगारा लेकर आएंगे आपके साथ share करेंगे तो यार मेरी वीडियो यही पर हो जाती है, खरत अगर आपको मेरी विच्च लगी यार वीडियो को लाइक करते हो लाइक करते हो जाते हो नवी मेलते ने आक्स्ट वीडियो में ने वीडियो साथ, थेंक्यू